Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं बेबी बॉय होने के छह सिम्टम्स के बारे में बताऊंगी, जिससे आप खुद ही अनुमान लगा लेंगे कि आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव किया है या फिर एक बेबी बॉय को। दोस्तों, मेरा चैनल जेंडर प्रेडिक्शन को बढ़ावा नहीं देता है, ये सिर्फ गर्भवती महिलाओं की जिज्ञासा को शांत करने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। तो आइए जानते हैं। अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो आपकी बहुत तीव्र इच्छा होती है किसी भी चीज़ को खाने की, चाहे वो तीखी हो, चटपटी हो या फिर बहुत खट्टी मीठी हो। लेकिन अगर आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है तो आपकी एक ही चीज़ की इच्छा होगी खाने की, चाहे वो तीखी हो या चाहे चाहे फिर वो चटपटी हो। गर्भावस्था में अगर आपके चेहरे पर ढेर सारे मुहासे निकल जाएं तो यह भी इस बात की तरफ इशारा करता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। गर्भावस्था के दौरान आप यह महसूस करेंगे कि आप आसानी से थक जाती हैं और थकान की स्थिति में आपको अगर बाएं तरफ करवट लेके सोने में ज़्यादा आराम मिलता है तो इसका मतलब है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। पांचवा लक्षण है कि अगर किसी महिला के हाथ सुंदर दिखने लगें और हथेली मुलायम हो जाए तो ये एक लड़की होने का संकेत होता है, क्योंकि माना जाता है कि लड़कियां सौम्यता को बढ़ावा देती हैं, उसके प्रभाव से गर्भवती स्त्री की सुंदरता बढ़ जाती है। ठंडे पैर, कुछ स्त्रियां अपने पैरों में लगातार ठंडक महसूस करती हैं और यह बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। पेट का अंदर की तरफ झुकाव, गर्भवती महिलाओं का पेट अगर आगे की तरफ बढ़ रहा है और साइड में जो लव हैंडल है वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं और सिर्फ आगे का पेट बढ़ता है और नीचे की तरफ लटक जाता है, तो इसका ये लक्षण माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। और अगर आपका पेट साइज से भी बढ़ा हुआ है और आगे से भी बढ़ रहा है तो इस, ये इसको लड़की होने का एक सटीक लक्षण माना जाता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।